नमस्कार साथियों, आपके साथ मैं ब्रजनंदन। आज हम क्लास 12th की इंग्लिश बुक प्रोज के chapter number 2 a fellow traveller अर्थात एक सहयात्री के शेष भाग का अध्ययन करेंगे। इसके राइटर जैसा कि आप जानते हैं ए जी गार्डिनर हैं। प्रस्तुत ऐसे में लेखक ने मच्छर के साथ अपनी यात्रा का बहुत ही रोचक ढंग से वर्णन किया है तथा समझाने का प्रयास किया है कि मानव व कीड़े मकोड़ों में बहुत अधिक समानता होती है। आइए इसके शेष भाग का अध्ययन शुरू करते हैं। अभी तक हमने पढ़ा था कि किस तरह से ए जी गार्डनर मच्छर को मारने का असफल प्रयास करते हैं और वो उसमें सफलता नहीं प्राप्त कर पाते हैं। तो देखिए आगे क्या होता है। It was all in vain, vain means व्यर्थ, ये सब व्यर्थ रहा, अर्थात जो उन्होंने कोशिश की थी मच्छर को मारने की उसके पास पहुंचते हुए गुप्त तरीके से, वो सब व्यर्थ रहा। ही प्लेड विथ मी, वह मेरे साथ खेलता रहा, मच्छर लेखक के साथ खेलता रहा। ओपनली एंड ऑस्टेंटियसली, खुलकर और दिखावे के लिए, ऑस्टेंटियसली मीन्स दिखावे के लिए और ओपनली खुलकर, ये सब व्यर्थ रहा और वे मेरे साथ खुलकर और दिखा दिखावे के लिए खेलता रहा। Like a skilful matador, like means तरह और स्किलफुल मीन्स कुशल। मैटाडर क्या होता है? जो व्यक्ति सांड से लड़ता है और सांड की लड़ाई, सांड से लड़ने में वो उसको हरा देता है तो उसको मैटाडर कहते हैं। तो वो मच्छर भी एक उसी सांड की भांति financing round an infuriated bull, financing means सामना करता रहा और इन्फ्यूरेटेड मीन्स क्या होता है? क्रोधित करना है। तो वो मच्छर जो है उनका जो है कुशल ढंग से उसको सामना करता रहा और उसको क्रोधित भी करता रहा, किनको? लेखक को। <clears throat> इट वाज ऑब्वियस, यह स्पष्ट था, ऑब्वियस मीन्स स्पष्ट, यह स्पष्ट था that he was enjoying himself, कि वह स्वयं आनंद ले रहा था। एंजॉय मीन्स आनंद लेना, कि वह स्वयं आनंद ले रहा था। That it was for this, इसलिए, वाज फॉर दिस इसलिए, that he had disturbed my repose, कि उसने मेरी शांति में हस्तक्षेप किया था या मेरी उसने शांति को भी भंग कर दिया था। वो जो आनंद ले रहा था अपने आप, लेकिन उसने मेरी शांति को क्या कर दिया था? डिस्टर्ब कर दिया था। He wanted a little sport, वह थोड़ा खेलना चाहता था। And what sport लाइक बीइंग चेज्ड, और इससे अच्छा खेल क्या होता। And what sport like being chased, और इससे अच्छा खेल क्या होता कि पीछा करना, बाय दिस ह्यूज, इस विशाल, लंबरिंग मीन्स भारी भरकम, विंडमिल ऑफ ए कीचर, क्रीचर सॉरी है, एक, अ, विशाल और भारी भरकम अंगों वाले या फिर पवन चक्की की तरह विशाल प्राणी के साथ खेलने से अच्छा खेल और उसके लिए क्या हो सकता था। हु टेस्टेड सो गुड, जिसका टेस्ट अर्थात जिसका स्वाद भी बहुत अच्छा था। एंड सीम्ड, और लगता था, सो हेल्पलेस, इतना असहाय, एंड सो स्टूपिड, जो कि इतना, अ, असहाय और इतना मूर्ख भी लगता था। जो राइटर हैं वो अपने लिए कह रहे हैं चीज़ को कि वो मच्छर जो था मेरे साथ खेल रहा था, था और वह इतना विशाल था और ऐसा प्राणी था जिसका टेस्ट भी अच्छा था और वह क्या था, मूर्ख भी लगता था और वह, अ, असहाय भी लगता था। I began to enter into the spirit of the fellow, मैंने शुरू किया प्रवेश करना into the spirit of the fellow, अपने साथी की आत्मा में। मैंने अपने साथी की आत्मा में प्रवेश करने का प्रवेश करना आरंभ किया। जो उसका मच्छर साथी था उसको जानने की कोशिश की, <clears throat> शुरू किया। He was no longer a mere insect, mere means मात्र, अब वह और अधिक मात्र कीड़ा नहीं रह चुका था। अर्थात वह क्या, अब जो जो उसको समझ रहे थे राइटर कीड़ा, तो वो क्या सोच रहा है अब कि अब वो मात्र कीड़ा नहीं रह चुका था। He was developing into a personality, वह अब एक व्यक्तित्व में परिवर्तित हो रहा था या विकसित हो रहा था। पर्सनालिटी मीन्स व्यक्तित्व और डेवलपमेंट विकसित होना। वह अब एक, अ, व्यक्तित्व में विकसित हो रहा था। एन इंटेलिजेंस, एक बुद्धिमत्ता में परिवर्तित हो रहा था, विकसित हो रहा था। दैट चैलेंज्ड, जिसने की चुनौती दी थी, the position of the of this compartment, जिसने की चुनौती दी थी अधिकार के लिए इस रेलगाड़ी के डिब्बे में, जिसने कि, अ, अपने अधिकार के लिए इस रेलगाड़ी के डिब्बे में चुनौती दी थी। विथ मी, मुझसे, एन इक्वल टर्म्स, समान शर्तों के साथ हैं कि, कि जिस तरह से आपका अधिकार है डिब्बे में, इस तरह से ही मच्छर ने भी चुनौती दी थी लेखक को कि इस तरह से भी बराबर से बराबर शर्तों, शर्तों के अनुसार इस रेलगाड़ी के डब्बे में मेरा भी उतना ही अधिकार है। <clears throat> I felt my heart warming, heart warming स्नेह है, मेरे या कोमल भावना है, मेरे, अ, हृदय में उसके प्रति कोमल भावना जाग गई। टुवार्ड्स हिम, उसके प्रति, मेरे हृदय में उसके प्रति कोमल भावना जाग गई। And the sense of superiority fading, superiority means श्रेष्ठ था, और जो उसका, अ, अनुभव था उनको स्वयं को कि बस सुपर हैं, श्रेष्ठ हैं, वो समाप्त होने लगा। वो समझते थे लेखक अपने आप को कि मच्छर से, मच्छर से मैं श्रेष्ठ हूँ, तो लेकिन वो जो सेंस था, वो बुद्धि थी उनकी क्या होने लगी, चेंज हो गई है कि मैं इससे समा, मैं इससे श्रेष्ठ नहीं हूँ। How I, how could I feel superior, मैं कैसे, मैं कैसे अपने आप को श्रेष्ठ महसूस कर सकता हूँ। टू ए क्रीचर, उस प्राणी से, उस प्राणी से अपने आप को मैं कैसे श्रेष्ठ मान सकता हूँ। Who was so manifestly my master, हैं, जो कि मैनिफेस्टली मीन्स स्पष्ट रूप से, who was so manifestly my master, जो स्पष्ट रूप से मेरा इतना अधिक स्वामी रहा है। इन द ओनली कंपटीशन, उस अकेली प्रतियोगिता में, कंपटीशन मीन्स प्रतियोगिता में, उस अकेली प्रतियोगिता में वह मेरा इतना स्पष्ट रूप से, अम, स्वामी रहा है, मालिक रहा है। इन विच, जिसमें वी हैड ईवर इंगेज्ड, हम दोनों लगे हुए थे, जो प्रतियोगिता चल रही थी हमें एक दूसरे को मानने पहचानने की, उसमें लगे हुए थे। क्या रहा है वो मेरा स्वामी रहा है, अर्थात वो मुझसे बच गया है तो मेरा स्वामी रहा है। Why not be magnanimous again, उदारता, मैग्नानिमस उदारता, मैं दोबारा से उदार क्यों ना हो जाऊँ, मैं पुनः उदार क्यों ना हो जाऊँ। <clears throat> मैग्नामिनिटी, मैग्नानिमिटी उदारता, एंड मर्सी और दया, उदारता और दया, were the noblest attitude, attribute, sorry है, एट्रीब्यूट्स ऑफ मैन, उदारता और दया मानव के सबसे अच्छे गुण हैं। नॉबलेस्ट मीन्स सबसे अच्छे और एट्रीब्यूट्स मीन्स गुण, उदारता और दया मानव के सबसे अच्छे गुण होते हैं। In the exercise of these high qualities, exercise means अभ्यास करके या अपना कर, इन उच्च गुणों को अपना कर या इन उच्च गुणों का अभ्यास करके, I could recover my prestige, recover means पुनः प्राप्त करना और प्रेस्टीज मीन्स सम्मान, है, मैं अपने आत्मसम्मान को पुनः प्राप्त कर सकता हूँ, अपने सम्मान को पुनः प्राप्त कर सकता था। एट प्रेजेंट, वर्तमान में, I was a, ridiculous figure, ridiculous जिसका उपहास बनाया जाए, जिसका उपहास किया जाए, फिगर वह व्यक्ति हैं। इस समय एक, वर्तमान में मैं एक उपहास के योग्य व्यक्ति था, आकृति था। ए थिंग फॉर लाफ्टर, एक हंसने की वस्तु था। एंड डेरिजन मीन्स चढ़ाने वाली है, और मैं एक हँसी मजाक से और चढ़ाने वाली वस्तु बन चुका था। बाय बीइंग मर्सीफुल, दयावान बनकर, मर्सीफुल दयावान, दयावान बनकर, I could reassert the moral dignity of a man. Reassert पुनः प्राप्त करना और मोरल डिग्निटी नैतिक गौरव है, मैं पुनः एक व्यक्ति की, अ, क्या कहते हैं, नैतिक गौरव को प्राप्त कर सकता था। मैं पुनः व्यक्ति के नैतिक गौरव को प्राप्त कर सकता था। And go back to my corner, और मैं अपने कोने में वापस चला गया। विथ ऑनर, सम्मान के साथ। I withdraw the sentence of death. Withdraw means वापस ले लिया और सेंटेंस मीन्स सजा या दंड। मैंने मृत्यु दंड को वापस ले लिया। आई सेड, मैंने कहा, रिटर्निंग टू माई सीट, अपनी सीट पर को लौटते हुए। I can not kill you, मैं तुम्हें नहीं मार सकता। But I can reprieve you, किंतु मैं तुम्हें माफ़ कर सकता हूँ, मैं तुम्हें क्षमा कर सकता हूँ। आई डू इट, और मैं ऐसा करता हूँ, अर्थात मैंने तुम्हें क्षमा कर दिया। I took my pap-, I took up my paper, मैंने अपना अखबार लिया। एंड ही केम, और वह आया। एंड सेट ऑन इट, और इसके ऊपर बैठ गया। फुलिश फेलो, मूर्ख सहयात्री। अब मच्छर से कह रहे हैं ए जी गार्डनर, जब वो उनके अखबार पर आकर बैठ गया तो कह रहे हैं फुलिश फेलो, मूर्ख साथी। आई सेड, मैंने कहा, you have delivered yourself into my hands, तुमने मुझे, तुमने अपने आप को मेरे हाथों में सौंप दिया है। डिलीवर्ड मीन्स देना, सौंपना, तुमने मुझे, तुमने अपने आप को मेरे हाथों में सौंप दिया है। I have but to give this respectable weekly organ, मेरे पास है ये क्या है, रेस्पेक्टेबल मीन्स सम्मानित और वीकली ऑर्गन मीन्स साप्ताहिक पत्रिका है। मेरे, जो मेरे पास है ये सम्मानित साप्ताहिक पत्रिका है। Of opinion a smack of both the covers, हैं, जिसके जो उसमें राय लिखी हुई है, ओपिनियन मीन्स क्या होता है, राय, स्मैक मीन्स प्रहार, बोथ द कवर्स, हैं, and you are a corpse. जो मेरे पास पत्रिका है, ये साप्ताहिक जो पत्रिका है, इसमें जो दो लेख हैं इसके कवरों पर रखे हुए, अगर मैं इन दोनों को, दोनों का प्रहार कर दूं तो क्या होगा, and you are a corpse, और तुम ये एक लाश में तब्दील हो जाओगे, या तुम्हारी लाश बन जाएगी, या तुम्हारा कचूमर निकल जाएगा। नीटली सैंडविच्ड, तुम, तुम्हारा कच-, कचूमर निकल जाएगा, तुम लाश बन जाओगे, तुम्हारा कचूमर निकल जाएगा। बिटवीन एन आर्टिकल, जिसमें कि एक लेख लिखा हुआ है on peace trap, peace trap and another on the modesty of mister Hughes, और दूसरा लेख है the modesty of mister Hughes. अर्थात ये कह रहे हैं राइटर कि जो अखबार पर आकर बैठ गया मच्छर, तो जो दो, दो लेख लिखे हुए हैं अखबार में, ओ सॉरी पत्रिका में, पीस ट्रैप और the modesty of mister organ जो, अ, हेडिंग है, अगर इन दोनों को वो आपस में मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, मच्छर ख़त्म हो जाएगा। <clears throat> But I shall not do it, किंतु मैं ऐसा नहीं करूँगा। I have reprieved you, मैंने तुम्हें क्षमा कर दिया है, मैं तुम्हें क्षमा कर चुका हूँ। And I will satisfy you, और मैं तुम्हें संतुष्ट कर दूंगा। That when this large animal says, कि जब ये विशाल पशु कुछ कहता है, अपने आप को कह रहे हैं जी गार्डनर, विशाल पशु कुछ कहता है, ए थिंग्स, कोई बात भी कहता है, ही मीन्स इट, उसका वही मतलब होता है। अर्थात जो मैंने कहा कि तुम्हें माफ़ कर दिया तो मैंने तुम्हें माफ़ कर दिया। <clears throat> मोर ओवर, इससे भी अधिक, I no longer desire to kill you, ऐ इससे भी अधिक, ऐ मुझे तुम्हें मारने की इच्छा नहीं है। थ्रो नोइंग यू बेटर, तुम्हें और अधिक जानते हुए। अब कह रहे हैं जी एजी गार्डनर मच्छर से कि तुम्हें और अधिक जानते हुए, I have come to feel, मैंने महसूस किया है, तुम्हें और अधिक जितना जाना है मैंने उसे जानते हुए मैंने महसूस किया है। सेल आई से, कि मैं क्या कहूँगा, क्या कहूँगा मैं, क्या कहूँगा, a sort of affection for you, हैं मेरे अंदर स्नेह की एक भावना तुम्हारे लिए जाग गई है, मेरे हृदय में तुम्हारे लिए स्नेह पैदा हो गया है। आई फैंसी, मैं कल्पना करता हूँ, that Sant Francis would have called you little brother, कि संत फ्रांसिस भी तुम्हें छोटा भाई ही पुकारते। संत फ्रांसिस ऐसे ऐसे व्यक्ति हैं जो एक ईसाई हैं और ईसाई संत हैं, और जिन्होंने, अ, सभी पशु पक्षियों से, जीवों से इस, अ, प्रेम करना सिखाया कि हमें सभी से प्रेम करना चाहिए। तो उसी का एग्जाम्पल दे रहे हैं कि मैं कल्पना करता हूँ कि संत फ्रांसिस भी तुमको क्या कहते, छोटा भाई ही कहते। I can not go so far as, मैं इतनी दूर तो नहीं जा सकता या मैं इतना उदार तो नहीं बन सकता, दैट इन क्रिश्चियन चैरिटी, जितना कि, अ, ईसाई में दानशीलता होती है, चैरिटी मीन्स दानशीलता, दानशीलता होती है, एंड सिविलिटी और सभ्यता होती है। अर्थात जो संत फ्रांसिस है उनकी तरह तो नहीं बन सकता मैं, जितनी दानशीलता उनमें होती है और जितनी, अ, सभ्यता उनमें होती है। बट आई रिकॉग्नाइज, किंतु मैं जान गया हूँ या मैंने पहचान लिया, किंतु मैंने पहचान लिया है ए मोर डिस्टेंस, डिस्टेंट रिलेशनशिप, एक अधिक दूर के संबंध को, किंतु मैंने, अ, तुम्हारे जो प्रति है एक अधिक जो बहुत दूर का संबंध है उसको मैं पहचान गया हूँ, रिकॉग्नाइज उसको मैं कर गया हूँ। फॉर्च्यून, Fortune means सौभाग्य से, सौभाग्य ने, fortune has made made us fellow travellers, सौभाग्य ने हमें सहयात्री बना दिया है। अर्थात जो हम रा, रात में जो है रेल के डिब्बे में यात्रा कर रहे हैं तो क्या है, ये हमारा सौभाग्य है, ऐसा कह रहे हैं E G Gardiner. On this summer night, इस गर्मी की रात में, इस गर्मी की रात में सौभाग्य ने हमें सहयात्री बना दिया है। I have interested you, interested means रुचि ली है, मैंने तुम में रुचि ली है। And you have entertained me, और तुमने मेरा इंटरटेन्ड किया है, इंटरटेन मीन्स मनोरंजन किया है, मैंने तुम में रुचि ली है और तुमने मेरा मनोरंजन किया है। The obligation, obligation is mutual, mutual means परस्पर और ऑब्लिगेशन कृतज्ञता या फिर उदारता है, दोनों की जो उदारता है क्या है वो पारस्परिक है। अर्थात तुमने जो है ए, मेरा मनोरंजन किया है और मैंने तुम में रुचि ली है, अर्थात हम दोनों दूसरे के कृतज्ञ हैं इस तरह से। एंड इट इज फाउंडेड, और यह आधारित है ऑन द फंडामेंटल फैक्ट, उस आधारभूत तथ्य पर, that we are fellow mortal, कि हम फेलो मोर्टल मरणशील हैं, सहमरणशील हैं, अर्थात हम दोनों को ही मृत्यु होना, हम दोनों की ही मृत्यु होनी है, ये इसी तथ्य पर आधारित है। The miracle of life is ours in common, miracle means चमत्कार और लाइफ मीन्स जीवन का, कॉमन मीन्स समान है। हमारे जीवन का चमत्कार क्या है, सामान्य है, एक सा है। एंड इट्स मिस्ट्री टू, और इसका रहस्य भी एक जैसा ही है। अर्थात ये जो बताया गया था पहले भी कि समानता है व्यक्ति में और कीड़े मकोड़ों में मच्छरों में, तो इसी बात को बता रहे हैं कि जो है हम हैं दोनों पारस्परिक हैं और हम दोनों ये इसी बात आधारभूत तथ्य पर आधारित है कि हम दोनों ही नश्वर हैं, अर्थात हम दोनों की मृत्यु होनी है। और हमारे जीवन का जो हमारा जीवन का जो चमत्कार है वो भी सामान्य है और हमारे जीवन का रहस्य भी एक जैसा ही है। आई सपोज, मैं मानता हूँ, यू डोंट नो एनीथिंग, तुम कुछ नहीं जानते, मैं ये मानता हूँ तुम कुछ नहीं जानते, अबाउट योर जर्नी, अपनी यात्रा के बारे में, मैं ये मानता हूँ कि तुम अपनी यात्रा के बारे में बहुत कुछ नहीं जानते। आई एम नॉट श्योर, मुझे भी विश्वास नहीं है, that I know much about mine, कि मैं अपनी यात्रा के बारे में बहुत अधिक जानता हूँ। तुम नहीं जानते हो और मुझे पूरा विश्वास नहीं है कि मैं अपनी यात्रा के बारे में बहुत अधिक जानता हूँ, अर्थात कहाँ जाना है और कहाँ जीवन का अंत हो जाना है ये लेखक को स्वयं को भी पता नहीं है, अर्थात किसी मानव को इस चीज़ का पता नहीं है। वी आर रियली, हम वास्तव में हैं, हम वास्तव में हैं, वैन अबाउट योर जर्नी, When you come to think of it, हम वास्तव में हैं, when you come to think of it, जब तुम इसके बारे में सोचोगे कि हम बहुत कुछ ए गुड डील ए लाइक, एक जैसे, जब तुम इसके बारे में सोचोगे अपनी यात्रा के बारे में और मेरी यात्रा के बारे में, तो तुम इस बात को सोच लोगे, समझ लोगे कि हम दोनों में बहुत अधिक समानता है। ए गुड डील लाइक, बहुत अधिक समानता है। जस्ट एप्रिसंस, एप्रिसंस मीन्स प्रेत आत्मा है, ठीक प्रेत आत्मा का आभास होता है। दैट आर कि वे हैं, एंड देन आर नॉट, और कुछ बाद में नहीं है। अर्थात हमारा तुम्हारा जीवन जो है एक जैसा है, जिस, जिस तरह की प्रेत आत्मा होती हैं कि कभी होती हैं और कभी नहीं होती हैं, अर्थात हमारा तुम्हारे जीवन में बहुत अधिक समानता है। Coming out of the night into the lighted carriage, coming, coming out of the night, रात्रि में आती हैं, रात्रि में बाहर आती हैं, इनटू द लाइटेड कैरिज, एक प्रकाशमान रेलगाड़ी के डिब्बे में को, अर्थात जो संसार है इसको इन्होंने जी गार्डन ने क्या माना, एक रेलगाड़ी का डिब्बा मान लिया। Fluttering about the lamp, lamp के चारों तरफ फड़फड़ाती हैं, फॉर ए वाइल कुछ समय के लिए, and going out into the night again, और पुनः वह रात्रि में ही चली जाती हैं, परहैप्स शायद। जो मानव का जीवन है वो इस तरह से ही होता है। <clears throat> Going on tonight sir, आज क्या रात भर यात्रा करते रहेंगे श्रीमान? Said a voice at the window, एक आवाज़ ने खिड़की पर से कहा। अर्थात ये सब बातें सोच के और एक बैठे होंगे तो इनके यहाँ इन्हें जो है नींद आ गई होगी, तो इन्हें एक कुली ने जगाया कि said a voice at the window, एक आवाज़ ने खिड़की पर से कहा, I it was a friendly porter, यह एक परिचित कुली था। पोर्टर मीन्स कुली और फ्रेंडली मीन्स परिचित, यह एक परिचित कुली था। गिविंग मी ए हिंट, मुझे एक संकेत दे रहा था, that this was my station, कि यह मेरा स्टेशन था, अर्थात मैं जहाँ उतरना था वही स्टेशन आ गया था और कुली मुझे इसकी आवाज़ दे रहा था। I thanked him and said, मैंने उसको धन्यवाद दिया और कहा, I must have been dozing, हैं, मुझे झपकी लग गई थी, अर्थात मैं थोड़ा सा सो गया था। एंड सीजिंग माई हैट, अपने हैट को उठाते हुए, सीजिंग मीन्स उठाते हुए, पकड़ते हुए, अपने हैट को, अपने टोप को पकड़ते हुए, एंड स्टिक, और अपनी छड़ी को पकड़ते हुए, I went out into the cool summer night, मैं उस ठंडी गर्मी की रात में चला गया। I went out into the, मैं, अ, डब्बे में से उतर कर रेलगाड़ी के, अ, ठंडी गर्मी की रात में को चला गया। As I close the door of the compartment, जैसे ही मैंने बंद किया दरवाज़ा रेलगाड़ी के डिब्बे का, जैसे ही मैंने रेलगाड़ी का दरवाज़ा, रेलगाड़ी के डिब्बे का दरवाज़ा बंद किया, I saw my fellow traveller, Fluttering round the lamp. मैंने अपने सहयात्री को लैंप के चारों तरफ फड़फड़ाते हुए देखा। तो साथियों, मैंने आपको समझाने का पूरा प्रयास किया है और अपनी अमूल्य राय से कमेंट बॉक्स में अवश्य अपने विचार व्यक्त करें। पूरा वीडियो लेक्चर देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।